ओम शांति। आज हम मीठे बाबा के 29 अगस्त 2024 के मीठे महावाक्य सुनेंगे। प्यारे बाबा, आज हम बच्चों को कहते हैं, मीठे बच्चे, तुम यहाँ पढ़ाई पढ़ने के लिए आए हो। तुम्हें आँख बंद करने की दरकार नहीं। स्कूल में आँख बंद करके बैठते थे क्या? नहीं ना। पढ़ाई आँख खोल कर पढ़ी जाती है। प्रश्न है, भक्ति मार्ग में कौन सी आदत भक्तों में होती है जो अब तुम बच्चों में नहीं होनी चाहिए? तो बाबा कहते भक्ति में किसी भी देवता की मूर्ति के आगे जाकर कुछ न कुछ मांगते रहते। भक्ति में तो सिखाते ये हैं, जाओ हाथ जोड़ो मांगो। उन्हों में मांगने की ही आदत पड़ जाती है। लक्ष्मी के आगे जाएंगे तो धन मांगेंगे, लेकिन मिलता कुछ नहीं। अगर मिलता तो मांगना बंद हो जाता ना, लेकिन मांगते ही चले जाते हैं, माना मांगते हैं पर मिलता नहीं है। अब तुम बच्चों में ये आदत नहीं, तुम तो बाप के वर्षे के अधिकारी हो। अधिकारी मांगते नहीं, अधिकारी को जो लेना है वो ले सकते हैं, और लेने की विधि भी बाबा ने याद की बताई है। तुम सच्चे विचित्र बाप को देखते रहो। विचित्र माना जिसका चित्र नहीं है। उस सच्चे बाप को, अविनाशी विचित्र पिता को कैसे देखें? बुद्धि से। इसमें ही तुम्हारी सच्ची कमाई है। सच्ची माना अविनाशी, जो कमाई हमें 21 जन्म तक साथ साथ चलती है। बाबा कहते वो कमाई एक बाप को बुद्धि से देखते रहने से होती है। सब कुछ आप पे ही मिल जाता है अधिकारी को, बस विधि, बाबा की याद में रहने की विधि हमें अपनानी है। ओम शांति।
रूहानी बाप बैठ रूहानी बच्चों को समझाते हैं। ये पाठशाला है, परंतु यहाँ कोई चित्र अर्थात देहधारी को नहीं देखना है। इस पाठशाला में कौन पढ़ा रहे हैं? विचित्र बाप, परम शिक्षक। तो जैसे स्टूडेंट की बुद्धि में टीचर होता है, दुनिया में तो देहधारी टीचर पढ़ाते हैं तो वो बुद्धि में होता है। अब यहाँ पढ़ाने वाला विचित्र बाबा है तो उसको बुद्धि से देखते रहना है। यहाँ देखते भी बुद्धि उस तरफ जानी चाहिए। भले साकार में कोई निमित्त बन पढ़ाते हैं, मुरली सुनाते हैं, पर बुद्धि कहाँ रहे? उस विचित्र बाप की तरफ जिसको कोई चित्र नहीं है। स्कूल में बच्चों का अटेंशन हमेशा टीचर में रहता है, क्योंकि वो पढ़ाते हैं तो ज़रूर उनका सुनना है, फिर रेस्पॉन्ड करना है। स्कूल में सुनते हैं, टीचर से बुद्धि योग रखते हैं, सुनते हैं और फिर रेस्पॉन्ड भी करना है। कहीं तो आंख बंद करके क्लास में बैठ जाएंगे, मुरली सुन रहे हैं, आंख बंद है, और रेस्पॉन्ड सर हिलना चाहिए, कान हिलने चाहिए, है ना, खुशी होनी चाहिए। जहाँ पर जो रेस्पॉन्ड हाँ जी बाबा, ना जी बाबा करना चाहिए, तो बाबा कहते हैं रिस्पॉन्ड कहाँ। टीचर प्रश्न पूछेगा तो इशारा करेंगे ना, मैं बताता हूँ, है ना। तो बाबा तो कितने प्रश्न मुरली में पूछते हैं, तो भले ही है ना कोई ऑनलाइन भी बैठे, लेकिन उसमें रिस्पॉन्ड करना है। और बाबा मुझे मुरली सुना रहे हैं, ये बुद्धि में रख के मुरली सुननी है। यहाँ ये है विचित्र स्कूल, क्योंकि विचित्र पढ़ाई है जिसका कोई चित्र नहीं है। तो पढ़ाई में आंखें खोल कर बैठना चाहिए ना। स्कूल में टीचर के सामने कभी आंखें बंद करके बैठते हैं क्या? भक्ति मार्ग में हिरे हुए हैं। अब भक्ति मार्ग में तो पहले आंखें बंद करो, है ना, सारे गंदे चित्र चलचित्र देखो, और मंदिर में जाओ तो सुंदर मूर्ति को मत देखो, आंखें बंद करो। तो भक्ति मार्ग में हिरे हुए आंखें बंद कर माला जपना आदि, साधु लोग भी आंखें बंद करके बैठते हैं। वो तो स्त्री को देखते भी नहीं हैं कि कहाँ मन चलायमान ना हो जाए। लेकिन बाबा कहते हैं कि मन चलायमान होगा जब हमारी बुद्धि, है ना, बाबा कहते हैं बुद्धि से उपराम रहो, बुद्धि को लिपायमान मत करो, आंख बंद करने की ज़रूरत नहीं। बाबा ने हमें समझाया आत्मा मन बुद्धि की मालिक है, देखते हुए भी ना देखना, सुनते हुए भी ना सुनना, ये बाबा ने हमें सिखाया, क्योंकि देखना सुनना बुद्धि से होता है। तो बाबा कहते हैं आंखें बंद करने की, कान बंद करने की ज़रूरत नहीं, बुद्धि को बाबा की तरफ रखो।
परंतु आजकल ज़माना है तमो प्रधान, तो आजकल तो है ना साधु संत भी ऐसा नहीं कि आंखें बंद करके बैठे, देखते भी हैं। बाप तुम बच्चों को समझाते, यहाँ तुम भल देखते हो शरीर को, परंतु बुद्धि उस विचित्र को याद करने में रहती है। और हम आत्मा बुद्धि से देखते हैं, तो बुद्धि जब बाबा की याद में है तो आंखें खुली भी हैं तो भी देह को देखते भी बुद्धि उपराम है तो दृष्टि बिगड़ती नहीं। बाबा कहते हैं ऐसा कोई साधु संत नहीं होगा जो शरीर को देखते याद उस विचित्र को करे, क्योंकि ये विधि तो एक बाप ही सिखाते हैं। तुम जानते हो इस रथ में वो बाबा हमको पढ़ाते हैं, तो सारा काम बुद्धि का है, है ना। सामने ब्रह्मा बाबा भी बैठे होते थे साकार में, तो भी बुद्धि को क्या मालूम है इस रथ में वो शिव बाबा बैठ पढ़ा रहे हैं, तो उस बाबा को देखते हुए पढ़ते थे। वो बोलते हैं करती तो सब कुछ आत्मा ही है, शरीर तो कुछ भी नहीं करता। तो करने वाली आत्मा को देखना है, शरीर को नहीं। शरीर तो बस इंस्ट्रूमेंट है, आत्मा सुनती है। तो हम भी है ना इस चेतना में बैठे कि शिव बाबा ब्रह्मा मुख से मुरली सुना रहे हैं या निमित्त किसी भी तन से मुरली सुना रहे हैं, और मैं आत्मा भ्रिकुटी पर बैठकर कानों से सुन रही हूँ। रूहानी ज्ञान व जिस्मानी ज्ञान सुनती सुनाती आत्मा ही है। बाबा कहते हैं जिस्मानी ज्ञान भी आत्मा ही सुनती है, पर देह अभिमान में होती है तो पता नहीं होता मैं आत्मा सुन रही हूँ। आत्मा ही जिस्मानी टीचर बनती है, है ना। जब टीचर भी पढ़ाते हैं तो है तो आत्मा, उस आत्मा में जो ज्ञान भरा है वो मुख से सुनाते हैं। शरीर द्वारा जिस्मानी पढ़ाई पढ़ते हैं वो भी आत्मा ही पढ़ती है। संस्कार अच्छे व बुरे आत्मा ही धारण करती है। ऐसा नहीं सिर्फ अच्छे संस्कार आत्मा के नहीं, बुरे भी आत्मा धारण कर लेती है। शरीर तो राख हो जाता है, है ना, लेकिन जो भी कर्म किए संस्कार बनाए वो आत्मा में धारण हो जाते हैं। आत्मा नया शरीर उन संस्कारों के आधार से लेती। ये भी कोई मनुष्य नहीं जानते। उन्हों को देह अभिमान रहता है, मैं फला हूँ, मैं प्राइम मिनिस्टर हूँ, है ना। वो तो जानते ही नहीं, मैं तो बस आत्मा हूँ। <laughs> ये पद पोजीशन सब तो शरीर का है, है ना। प्राइम मिनिस्टर पद किसका है? शरीर के आधार से। पर मैं आत्मा जो हूँ, मैं अविनाशी सत्य हूँ। ऐसे नहीं कहेंगे हम आत्मा ने ये प्राइम मिनिस्टर का शरीर लिया है, है ना। ये आत्म आत्मिक स्मृति नहीं रहती। ये भी तुम समझते हो, सब कुछ आत्मा ही करते हैं।
आत्मा अविनाशी है, शरीर सिर्फ यहाँ पाठ बजाने के लिए मिला है। इसमें अगर आत्मा ना होती तो शरीर तो कुछ कर ना सके। आत्मा शरीर से निकल जाती तो जैसे एक लोथ पड़ा रहता है, क्या है, है ना, हार्ड मास का एक, है ना, लोथ है। आत्मा को इन आँखों से देख नहीं सकते, वो तो सूक्ष्म है ना। इसीलिए बाबा कहते हैं यहाँ आत्मा को देखने के लिए, बाबा को देखने के लिए बुद्धि बल चाहिए। सूक्ष्म को ऐसे दो आँखों से नहीं देख सकते। तो बाप कहते हैं बुद्धि से बाप को याद करो। तुमको भी बुद्धि में है, हमको शिव बाबा पढ़ाते हैं इन द्वारा। ये भी सूक्ष्म समझने की बातें हैं। कई तो अच्छी रीति समझते हैं, कई तो ज़रा भी नहीं समझते। है भी सिर्फ ये बात, बाबा कहते पहली मूल बात ही आत्म अभिमानी बनने की। अल्फ माना भगवान बाबा, सिर्फ अल्फ माना ए फर्स्ट अक्षर होता है, तो बाबा कहते सबसे पहले तो आत्म अभिमानी बने, अपने को आत्मा समझ, बाबा की याद में मुरली सुने, बाबा की याद में रहना सीखे। सिर्फ भगवान व ईश्वर कहने से वो बाप का संबंध नहीं रहता है, है ना। इसीलिए बाबा कहते हैं मैं आत्मा हूँ, वो बाबा है, मैं उसका बच्चा हूँ, ये बुद्धि में रखना है। इस समय सब पत्थर बुद्धि हैं, क्योंकि रचयिता बाप और रचना के आदि मध्य अंत को नहीं जानते। बाप का नाम रूप देश काल तो नहीं जानते, पर संबंध भी नहीं जानते कि वो बाप है, टीचर है, और ना ही अपना आदि मध्य अंत जानते, अपने ओरिजिनल गुणों को भी नहीं जानते, ओरिजिनल स्वरूप को भी नहीं जानते। ये वर्ल्ड की हिस्ट्री ज्योग्राफी रिपीट होती रहती है। अभी संगम युग है, ये किसको पता नहीं है, है ना। फिर चक्र का ज्ञान, समय का ज्ञान ये भी नहीं है। तुम समझते हो, आगे हम भी नहीं जानते थे। बाबा अभी तुम्हें यहाँ ज्ञान से श्रृंगारते हैं, फिर यहाँ से बाहर जाते हो तो माया धूल में लथेड़ ज्ञान श्रृंगार बिगाड़ देती है, है ना। यहाँ से बाहर निकले तो क्या सेफ रहते हैं कि माया, है ना। बाबा हमेशा किसका एग्जाम्पल देते हैं? गधे का, <laughs> है ना। गधे को श्रृंगार करते हैं ना, फिर वो धूल में अपना सर देकर पूरा श्रृंगार बिगाड़ देता। तो हम तो अभी ज्ञान सागर के संतान है ना, तो हम तो माया को परख लेते हैं या फिर हमारा भी श्रृंगार बिगड़ जाता। क्लास में बैठते हैं, कितनी बातें बुद्धि में समझ आती हैं, कितने श्रेष्ठ संकल्प चलते हैं, कितने अच्छी अच्छी प्रतिज्ञाएं भी करते हैं, फिर बाहर जाते वो कायम रहती या माया श्रृंगार बिगाड़ देती।
बाप श्रृंगार तो करते हैं, परंतु अपना पुरुषार्थ भी करना चाहिए। कम से कम उस श्रृंगार को कायम रखें, मायाजीत बने, इतना तो पुरुषार्थ करना चाहिए। कई बच्चे मुख से ऐसा बोलते हैं जैसे जंगली, श्रृंगार जैसे कि हुआ ही नहीं है, है ना। मुख का श्रृंगार क्या है? कम बोलो, धीरे बोलो, मीठा बोलो। और बाबा कहते हैं ऐसा लगता है जैसे श्रृंगार हुआ ही नहीं है, सब भूल जाते हैं। लास्ट नंबर में जो स्टूडेंट बैठे रहते हैं उनकी पढ़ाई में इतनी दिल नहीं लगती है। हाँ, फैक्ट्री आदि में सर्विस कर साहूकार बन जाते हैं। लौकिक पढ़ाई में भी बाबा कहते हैं लास्ट बेंच वाले पढ़ाई में दिल नहीं लगती, लेकिन फैक्ट्री आदि में कमाई करके उनसे भी ज़्यादा आगे निकल जाते हैं जो पढ़ते हैं। लेकिन बाबा कहते हैं यहाँ तो पढ़ाई से ही कमाई है, यहाँ ऐसा नहीं है कि और किसी चीज़ से कमाई कर लेंगे। पढ़ा हुआ कुछ भी नहीं, ये तो बहुत ऊंच पढ़ाई है, पढ़ाई बिगर तो भविष्य पद मिल नहीं सकता। यहाँ तो पढ़ाई मुख्य है। यहाँ तुमको फैक्ट्री आदि में बैठकर कोई काम नहीं करना है। यहाँ तो कोई सेवा भी करते तो उसका भी आधार पढ़ाई है। अगर पढ़ाई नहीं है, समझ नहीं है, पवित्रता नहीं है, योग बल नहीं है, तो सेवा में भी शक्ति नहीं है। बाबा कहते यहाँ तुमको कोई फैक्ट्री आदि में बैठकर काम नहीं करना है जिससे धनवान बनना है, ये तो सब कुछ खलास होना है। साथ में चलेगी सिर्फ अविनाशी कमाई जो होती है इस पढ़ाई से। तुमको मालूम है मनुष्य मरते हैं तो खाली हाथ जाते हैं। सिकंदर ने कहा मेरा हाथ बाहर रखना कि दुनिया देखे कि सिकंदर भी खाली हाथ गया। लेकिन बाबा कहते हैं वो तो विनाशी कमाई की बात है, साथ में कुछ भी ले नहीं जाएंगे, तुम्हारे हाथ तो भरतू जाएंगे, क्योंकि हमें बाबा अविनाशी कमाई की विधि बता रहे हैं। इसको कहा जाता है सच्ची कमाई। ये सच्ची कमाई तुम्हारी होती है 21 जन्मों के लिए। बेहद का बाप ही सच्ची कमाई कराते हैं जो साथ में जाती है, ख़त्म नहीं होती, जिस हाथ भरतू जाते हैं हमारे। तुम बच्चे देखते हो इस चित्र को, है ना, क्योंकि साकार में तो ब्रह्मा बाबा ही सामने होते थे, परंतु याद करते हो विचित्र बाप को, क्योंकि तुम भी आत्मा हो तो आत्मा अपने बाप को ही देखती है, है ना। जब हम आत्म अभिमानी हैं तो हमें कोई मुश्किलात नहीं होती, बाबा की याद में हम मुरली सुनते हैं।
उनसे पड़ती है। आत्मा को और परमात्मा को तुम देखते नहीं हो, परंतु बुद्धि से जानते हो। हम आत्मा अविनाशी हैं, ये शरीर विनाशी है। ये बाप भी भल सामने तुम बच्चों को देखते हैं, परंतु बुद्धि में है कि आत्माओं को समझाते हैं, है ना। देखो बाबा भी है तो शरीरधारी बैठे सामने, लेकिन बाबा को बुद्धि में क्या रहता, मैं तो सितारों से बात करता हूँ। अभी बाप तुम बच्चों को जो सिखलाते हैं वो सच ही सच है, इसमें झूठ की रत्ती भी नहीं। तुम सच खंड के मालिक बनते हो, लेकिन कब? जब इस एक एक सच्चे रतन को बुद्धि में धारण कर संस्कार बनाए तब। ये है झूठ ही झूठ, ये है झूठ खंड। झूठ खंड है कलयुग, सच खंड है सतयुग। लेकिन इसके लिए बाबा जो सच खंड का मालिक बनाते, गॉड इज ट्रूथ, वो आते हैं, सच बताते हैं, हम धारण करते हैं, तब सचखंड के मालिक बनते हैं। रात दिन का फर्क है। सतयुग में दुख की बात होती नहीं, नाम ही है सुख धाम। उस सुख धाम का मालिक तो बेहद का बाप ही बनाएंगे। उनका कोई चित्र नहीं और सब के चित्र हैं, है ना। बाबा कहते हैं सिर्फ मैं एक हूँ जिसका कभी अपना शरीर नहीं होता। उनकी आत्मा का नाम फिरता है क्या? बाबा कहते हैं मुझ आत्मा का कोई देह नहीं और मेरा कभी नाम नहीं बदलता। इसलिए बाबा को क्या कहते हैं? सदा शिव। उनका नाम ही है शिव और सबको आत्मा ही आत्मा कहते, बाकी शरीर का नाम पड़ता है, है ना। बाकी तो सबके शरीर के नाम है। शिवलिंग है निराकार, ज्ञान का सागर, शांति का सागर। बाबा कहते मैं निराकार हूँ पर गुणों में सिंधु हूँ। तो बाबा कहते ये शिव की महिमा है, वो बाप भी है, है ना। सिर्फ गुणों की महिमा नहीं, संबंध की भी महिमा है। जब हम कहते हैं तुम माता पिता बंधु सखा स्वामी शिक्षक साजन सतगुरु हो, तो किसको कहते हैं? शिव बाबा को। तो बाप से ज़रूर वर्षा मिलना है। रचना को रचता से, रचना को रचना से वर्षा नहीं मिलता, है ना। हम सोचें कि बेहद सुख शांति जो हम चाहते हैं वो किसी मनुष्य से मिले, नहीं। हर मनुष्य आत्मा भाई भाई है, वो हमें ये वर्षा नहीं दे सकते।
वर्षा रचयिता देंगे अपने बच्चों को। अपने बच्चे होते भाई के बच्चों को वर्षा देंगे क्या? ये भी बेहद का बाप अपने बेहद के बच्चों को वर्षा देते हैं। ये पढ़ाई है ना, बाबा कहते हैं ये वर्षा भी है और फिर ये पढ़ाई भी है, तो वर्षे पर अधिकार भी है। फिर ये भी है कि जो जितना पढ़ेगा उतना ऊंच पद पाएगा। बाबा कहते हैं वर्षे के रूप से हर बच्चे को कुछ ना कुछ मिलेगा, लेकिन किसको कितना मिलेगा वो पढ़ाई पर है। जैसे पढ़ाई से मनुष्य बैरिस्टर आदि बनते हैं, पढ़ाने वाले से और पढ़ाई से योग रहता है। इसको अंडरलाइन करना, पढ़ाने वाले से भी योग रखना पड़ता, पढ़ाई से भी। ये तो पढ़ाने वाला है विचित्र, तो हमें अपने को आत्मा समझ बाबा की याद में भी रहना है और पढ़ाई भी धारण करनी है। तुम भी आत्माएं विचित्र हो। बाप कहते हैं मैं आत्माओं को पढ़ाता हूँ, तुम भी समझो हमको बाप पढ़ाते हैं। एक ही बार बाप आकर पढ़ाते हैं। पढ़ती तो आत्मा है ना, दुख सुख आत्मा भोगती है, सब कुछ शरीर के द्वारा आत्मा अनुभव करती है। आत्मा निकल जाए तो फिर बल शरीर को कितना भी मारो, जैसे मिट्टी को मारते हो, है ना। कोई कहे दुख सुख आत्मा भोगती, कैसे पता चले? आत्मा निकल गई फिर दुख होगा क्या शरीर को मारो तो। तो बाप बार बार समझाते हैं अपने को आत्मा समझ बाप को याद कर। ये तो बाबा जानते हैं, नंबरवार धारण करते हैं। बाबा तो रोज शिक्षा देते हैं, लेकिन धारणा नंबरवार होती। कोई तो बिल्कुल जैसे बुद्धू है, कुछ भी नहीं समझते। ज्ञान तो बड़ा सहज है, अंधा लूला लंगड़ा भी समझ सकते, क्योंकि ये तो बुद्धि की बात है, क्योंकि ये तो आत्मा को समझाया जाता है ना। आत्मा लूली लंगड़ी नहीं होती, शरीर होता है। बाप कितना अच्छी रीति बैठ समझाते, परंतु भक्ति मार्ग की आदत आंख बंद करके बैठने की पड़ी हुई है, तो यहाँ भी आंखें बंद करके बैठते हैं। योग में तो बैठते हैं, क्लास में भी मुरली सुनते वक्त भी बैठते हैं कहीं आंखें बंद करके, जैसे मतवाले है ना, गुम है, अपनी मस्ती में है, क्या बाबा पढ़ा रहे हैं उस पर अटेंशन ही नहीं। बाप कहते हैं आंखें बंद ना करो, सामने देखते हुए भी बुद्धि से बाप को याद करो। बाबा कहते हैं सिर्फ आंखें खुली नहीं, बुद्धि भी अटेंशन में रहे, बाबा की याद में रहकर मुरली सुनना, तभी विकर्म विनाश होंगे। और याद में विकर्म विनाश तब होंगे जब आंख खुली है, बाबा से बुद्धि योग है। कितना सहज है, फिर भी कहते बाबा हम याद नहीं कर सकते हैं।
अरे लौकिक बाप जिससे हद का वर्षा मिलता है, उनको तो मरने तक भी याद करते। ये तो सब आत्माओं का बेहद का बाप है, उनको तुम याद नहीं कर सकते हो। जिससे इक्कीस जन्म की बादशाही मिलती, उनको कहते कैसे कि भूल जाते हैं। <laughs> जिस बाप को बुलाते भी हैं वो गॉड फादर गाइड मी है ना, बुलाया, निमंत्रण दिया, गाइड मी कहा, फिर उसके गाइडेंस को सुनते नहीं। वास्तव में ये कहना भी रॉन्ग है। बाप सिर्फ एक का तो गाइड नहीं है, तो गाइड मी नहीं है। बाबा आते हैं तो एक को गाइड करने नहीं आते, लेकिन गीता में तो यही सुना कि अर्जुन को अर्जुन को ज्ञान देने भगवान आए नहीं। बाबा कहते मैं सर्व का बेहद का बाप हूँ, मैं सब बच्चों के लिए आता हूँ। तो बाबा कहते हैं वो तो बेहद का गाइड है, एक को थोड़ी लिबरेट करेंगे। लिबरेटर और गाइड सबके लिए बनते हैं। बाकी जो जितना करेगा सो पाएगा, लेकिन बाबा ऐसा नहीं कि कोई एक को लिबरेट करते, एक को गाइड करते। बाप कहते मैं सबकी आकर सदगति करता हूँ, मैं आया ही हूँ सबको शांति धाम भेज देने। बाबा कहते हैं मैं बाप हूँ, सबको मुक्ति का वर्षा तो ज़रूर देता। जीवन मुक्ति का वर्षा पढ़ाई के आधार से मिलता है, लेकिन बाप अपने हर बच्चे को मुक्ति का वर्षा ज़रूर देते हैं। शांतिधाम घर हर बच्चे को लेकर जाते, हर बच्चे की जो जन्मों की आस है ना, हमें शांति में ले जाओ, निर्वाण में ले जाओ, वो बाबा ले जाते। यहाँ मांगने की दरकार नहीं है। बेहद का बाप है ना, वो तो हद में आकर मी मी करते रहते तो मुझे दो मुझे दो। बाबा कहते मैं तो अपने हर बच्चे की झोली भरता हूँ। हे परमात्मा मुझे सुख दो, दुख मिटाओ, हम नीच पापी हैं, आप रहम करो। बाप कहते मैं तो बेहद की पुरानी सृष्टि को नया बनाने आया हूँ। बाबा कहते मैं तो एक दो का नहीं सबकी सदगति कर देता। नई सृष्टि में देवता रहते हैं, मैं हर पाँच हजार वर्ष बाद आता हूँ, जबकि तुम पूरे पतित बन जाते हो। ये है ही आसुरी संप्रदाय, है ना, आसुरी संप्रदाय जहाँ सब पतित है, सबके अंदर आज पांचों विकार माया असुर है। सतगुरु तो एक ही है सच बोलने वाला, वही बाप भी है, टीचर भी है, सतगुरु भी है, ऑल इन वन है, है ना।
बाप भी है, टीचर भी है, सतगुरु भी है, सबसे संबंध रखते हैं ना कि खाली बाप से वर्षा लेंगे, पढ़ेंगे नहीं, सतगुरु से वरदान नहीं लेंगे। हाँ, तो बाबा कहते हैं, बाप कहते हैं ये माताएं ही स्वर्ग का द्वार खोलने वाली है। देखो बाबा सच बोलते हैं, भले ही कितना भी है ना, कितना भी हम कहते हैं पुरुष प्रधान समाज ये वो, लेकिन जब बाबा आते हैं तो माताओं को निमित्त बनाते हैं स्वर्ग का द्वार खोलने के। बाबा कहते हैं ये माता ही स्वर्ग का द्वार खोलने वाली है। लिखा हुआ भी गेटवे टू हेवन, परंतु वो भी मनुष्य समझ थोड़ी सकते हैं कि गेटवे है ना, गेटवे कोई ऐसा कोई गेट नहीं है स्थूल, लेकिन बाबा आते हैं तो बाबा का ज्ञान और योग, राजयोग ही गेटवे टू हेवन है। और माताएं ही पतित बन, योगी बन, निमित्त बन, है ना। वैसे तो सभी आत्माएं स्त्री चोले में, पुरुष चोले में पुरुषार्थ बनती, लेकिन निमित्त माताएं बनकर गेटवे टू हेवन बनाती। नर्क में पड़े हैं ना तब तो बुलाते हैं, अब बाबा तुमको स्वर्ग में जाने का रास्ता बताते। बाप कहते मैं आता ही हूँ पतितों को पावन बनाने और वापस ले जाने। अब अपने को आत्मा समझ बाप को याद करो तो तुम्हारे पाप कट जाएंगे। बाबा कहते मैं तो पावन बनाने आया हूँ, रास्ता बता रहा हूँ, अब जो जितना करेगा सो पाएगा। सबको एक ही बात सुनाओ कि बाप कहते माया जीत जगत जीत बनो, मैं तुम सबको जगत का मालिक बनाने का रास्ता बताता हूँ। फिर लक्ष्मी की दीपमाला पर पूजा करते हैं। बाबा कहते हैं जब हर आत्मा श्रीमत पर चल पावन बन जाएगी तो क्या हो जाएगी? बेहद की दीपमाला स्वर्ग, जहाँ हर एक की जागती ज्योत है। तो बाबा कहते हैं, और फिर द्वापर युग से क्या होता है, लक्ष्मी की दीपमाला पर पूजा करते हैं, उनसे धन मांगते हैं। ऐसे नहीं कहते हेल्थ अच्छी करो, आयु बड़ी करो, नहीं। क्यों? क्योंकि स्वर्ग में बाबा कहते हैं जो स्वर्ग में तो कोई हेल्थ, हेल्थ सुधारने की या आयु बड़ी करने की कोई विधि है ना, लक्ष्मी नारायण किसी को नहीं सिखाते। ये तो संगम युग में है ना, संगम युग में बाप निमित्त जगदम्बा के द्वारा हेल्थ और आयु बड़ी करने की विधि बताते हैं, इसलिए जगदम्बा से जाकर हेल्थ और आयु मांगते हैं। लेकिन सतयुगी स्वरूप से सिर्फ धन मांगते हैं, क्योंकि सतयुगी स्वरूप में, लक्ष्मी स्वरूप में कोई हेल्थ और आयु बड़ी करने के लिए राजयोग श्री लक्ष्मी नहीं सिखाती।
वो तो लक्ष्मी से सिर्फ ठिकरियाँ मांगते हैं, वो भी मिलती थोड़ी है। <laughs> धन भी मिलता नहीं मांगने से। बाबा कहते देने वाला तो एक बाप है, है ना, चाहे लक्ष्मी नारायण ही क्यों ना हो, वो भी तो बच्चे हैं, बच्चों से वर्षा नहीं मिलता। तो बाबा कहते ये एक आदत पड़ गई है मांगने की, देवताओं के आगे जाएंगे भीख मांगेंगे। यहाँ तो तुमको बाप से कुछ भी मांगना नहीं है। तुमको तो बाप कहते मामेकम याद करने से मालिक बन जाएंगे और सृष्टि चक्र को जानने से चक्रवर्ती राजा बन जाएंगे। दैवी गुण भी धारण करने हैं, इसमें कुछ बोलने की दरकार नहीं रहती। जबकि बाप से स्वर्ग का वर्षा मिलता है। बाबा कहते बिना बोले, है ना, ज्ञान धारण किया, याद किया, दैवी गुण धारण किए, स्वर्ग के वर्षे के मालिक बन जाते बिना मुंह भी खर्च के। <laughs> अभी तुम इतनी इनकी पूजा करेंगे क्या? बाबा कहते हैं पूजा करेंगे अभी भी? हाँ, कल ही कोई पूछ रहे थे, पूजा करने की आदत नहीं छूटती। बाबा कहते हैं अब बनने के समय पर अगर पूजा करेंगे तो टाइम वेस्ट है ना। तुम जानते हो हम खुद ही ये बनते हैं, फिर इन पांच तत्वों की क्या पूजा करेंगे? और वो भी चैतन्य में भी नहीं है ना, वो तो पांच तत्व हैं जिनकी मूर्ति है, तो हम तो चैतन्य देवता बनने वाले अभी पांच तत्वों की क्या पूजा करें? हमको विश्व की बादशाही मिलती है तो ये क्या करेंगे? बाबा कहते हैं विश्व की बादशाही मिलती है तो उसके लिए पुरुषार्थ करें या समय संकल्प इसमें लगाएं। अभी तुम मंदिर आदि में नहीं जाएंगे, क्यों? इसलिए नहीं कि कोई वो गलत है या ऐसा नहीं, पर मंदिर लायक बनने में समय संकल्प लगाएंगे ना। अभी बाप कहते हैं ये सब भक्ति मार्ग की सामग्री है। ज्ञान में तो है एक अक्षर की मामेकम याद करो। भक्ति में ये जोत जगाना, मंदिर जाना, आरती करना, तप, तीर्थ, जप, उपवास, व्रत सब होता। बाबा कहते हैं यहाँ तो एक ही विधि है, मामेकम याद करो। और हर सेकंड इम्पॉर्टेंट है, सेकंड बाय सेकंड कमाई है, तो हम कुछ और करने में टाइम वेस्ट नहीं करते। आप बस याद से तुम्हारे पाप कट जाएंगे, सतोप्रधान बन जाएंगे। तुम ही सर्वगुण संपन्न थे, फिर बनना पड़े, ये भी समझते नहीं। पत्थर बुद्धियों से बाप को कितना माथा मारना पड़ता है, है ना, रोज़ माथा मारते हैं बाबा। ये निश्चय होना चाहिए। ये बातें कोई भी साधु संत आदि बता ना सके सिवाय एक बाप के, क्योंकि वो कोई त्रिकालदर्शी त्रिनेत्री नहीं है। ये सारे आदि मध्य अंत का राज तो बाबा सुनाते हैं। ये कोई वो, वो ये कोई ईश्वर थोड़ी है, ये तो बहुत जन्मों के अंत में है। कौन? ब्रह्मा बाबा।
मैं प्रवेश ही उनमें करता हूँ जिसने पूरे चौरासी जन्म लिए हैं। बाबा कहते ना ये ईश्वर है ना गुरु है, ये भी है ना, ये तो इंस्ट्रूमेंट निमित्त है जिनके तन से मैं सुनाता हूँ और ये भी सुनकर ज्ञान पुरुषार्थ कर पद पाते हैं। गावड़े का छोरा था, फिर श्याम सुंदर बनते हैं। ये तो पूरा गावड़े का छोरा था। फिर जब कुछ साधारण बना, <laughs> बाबा कहते हैं जब थोड़ा धंधा आदि किया तो बाबा ने प्रवेश किया, क्योंकि इतनी भट्टी बननी थी तो बाबा को निमित्त बनाना था, तो इतना फिर बनाया भी लौकिक में ब्रह्मा बाबा को लायक बनाया ताकि भट्टी बन सके, ब्रह्मा बाबा के धन से इतनी पालना हो सके। इन्हों को खिलाएंगे कौन, तो ज़रूर साधारण भी चाहिए ना। बाबा कहते कलयुग में किसी को धनवान तो नहीं कह सकते, हाँ साधारण तक लाया गया ताकि भट्टी बने तो इतने बच्चों की शारीरिक और रूहानी पालना हो सके। ये सब समझने की बातें हैं। बाप खुद कहते हैं मैं इनके बहुत जन्मों के अंत में प्रवेश करता हूँ, जो सबसे पतित बना है, फिर पावन भी वही बनेंगे। चौरासी जन्म इसने लिए है तत्वम, तत्वम माना तुम भी, है ना। ब्रह्मा बाबा की जो कहानी सो बच्चों की, एक तो नहीं बहुत है ना, क्योंकि राजधानी थी आदि में भी। सूर्यवंशी चंद्रवंशी बनने वाले ही यहाँ आते हैं नंबरवार पुरुषार्थ अनुसार, बाकी ठहर नहीं सकेंगे, है ना। जो दैवी कुल का होगा वही ठहरेंगे। देरी से आने वाले ज्ञान भी थोड़ा सुनेंगे, फिर देरी से ही आएंगे, है ना। देरी से तो नहीं आए ना, हम तो टाइम पे आए हैं। अच्छा, मीठे मीठे सिकीलधे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप के रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की मीठे मीठे सिकीलधे मात पिता बाप दादा को याद प्यार, गुड मॉर्निंग और नमस्ते। ओम शांति। धारणा के लिए मुख्य सार है, बाप जो ज्ञान श्रृंगार करते हैं उसे कायम रखने का पुरुषार्थ करना है। माया की धूल में ज्ञान श्रृंगार बिगाड़ना नहीं है। पढ़ाई अच्छी रीति पढ़कर अविनाशी कमाई करनी है। इस चित्र अर्थात देहधारी को सामने देखते हुए बुद्धि से विचित्र बाप को याद करना है। आंखें बंद कर बैठने की आदत नहीं डालनी है। बेहद के बाप से कुछ भी मांगना नहीं। वरदान है समय के महत्व को जान फास्ट सो फर्स्ट आने वाले तीव्र गति के पुरुषार्थी भव। बाबा कहते अव्यक्त पाठ में आई हुई आत्माओं को, अव्यक्त पाठ माना 1969 के बाद जो भी आत्माएं आई, उस उन आत्माओं को last so fast, fast so first आने का वरदान प्राप्त है।
उनको एक्स्ट्रा वरदान मिला हुआ है। तो समय के महत्व को जान, मिले हुए वरदान को स्वरूप में लाओ। अब वरदान तो मिला हुआ है, स्मृति में रखेंगे तो वरदान को स्वरूप में ला, फास्ट और फर्स्ट हो जाएंगे। ये अव्यक्त पालना सहज ही शक्तिशाली बनाने वाली है, इसलिए जितना आगे बढ़ना चाहो बढ़ सकते हो, है ना। लेकिन वरदान स्मृति में रहे तो उतना आगे बढ़ना चाहे, उतना तीव्र पुरुषार्थ करें तो नंबर वन जा सकते हैं। बाप दादा और निमित्त आत्माओं की सर्व के प्रति सदा आगे उड़ने की दुआएं होने से, होने के कारण तीव्र गति के पुरुषार्थ का भाग्य सहज मिला हुआ है। हमारे पास अनेकों की दुआओं का बल है, अनेकों के अनुभवों का बल है, बाप दादा की भी दुआएं और सर्व पूर्वज आत्माओं की भी। तो उस बल के फल से हमें सहज आगे बढ़ना है और मंजिल पर जल्दी पहुंचना है। स्लोगन है, निराकार सो साकार के महामंत्र की स्मृति से निरंतर योगी बनो। मैं निराकार सो साकार हूँ, मैं आत्मा देहधारी बनी हूँ, है ना। तो मैं आत्मा पहले हूँ, निराकार, फिर ये साकार शरीर धारण कर मैं पाठ बजा रही हूँ। इस निराकार सो साकार का महामंत्र, इस महामंत्र को बुद्धि में रखते हैं तो नेचुरल शरीर से पाठ बजाते आत्म अभिमानी रहते, और जब ऐसी स्मृति में रहते तो निराकार बाप के साथ योग निरंतर लगा रहता, क्योंकि एकदम बुद्धि में क्लैरिटी है कि शरीर के द्वारा पाठ मैं आत्मा बजा रही हूँ और मेरे सर्व संबंध एक बाबा से है। अच्छा, आज के अव्यक्त इशारे सुनेंगे। उनतीस अगस्त 2024 के अव्यक्त इशारे। सदा विजय के उमंग उत्साह में रहो, ना उम्मीदी के संस्कार ना हो। कोई भी मुश्किल कार्य इतना सहज अनुभव हो जैसे कोई बड़ी बात नहीं, क्योंकि हम कल्प कल्प की विजयी आत्मा है। हमारे को डबल इंजन लगी हुई है, बाप दादा दोनों की दुआओं का बल है हमारे साथ। तो कभी भी कमज़ोर संकल्प, नाउमीदी के संकल्प नहीं, सदा विजयीपन का नशा, क्योंकि अनेक बार ये कर चुके हैं, कोई नई बात नहीं कर रहे हैं, कई बार की हुई को रिपीट कर रहे हैं, ये स्मृति विजयी बना देगी। अच्छा, आज सतगुरुवार है। आज साढ़े सात बजे सभी मुरली के मंथन के लिए प्रस्तुत होंगे और फिर आठ बीस पर संगठित रूप में प्यारे बाप दादा को मिलकर वतन में भोग स्वीकार कराएंगे। ओम शांति।